परिचय। आज अवकाश है। विशेष मुगल गार्डन आया है, जहाँ वो क्यारियों में लगे चमकीले रंग के पूरी तरह खिले हुए ट्यूलिप देखता है। वह इस रंगीन दृश्य को आँखों के लिए सुखद पाता है। विशेष ने शीघ्र ही ट्यूलिप के पैटर्न पर ध्यान दिया। सफ़ेद ट्यूलिप बीच में है। उसके दोनों तरफ़ लाल ट्यूलिप हैं। लाल के बाद पीले ट्यूलिप हैं। उनके बाद बैगनी हैं। इस अवलोकन से उसके दिमाग में एक काम ठन गया। वो आकारों, संख्याओं और अक्षरों से बने दूसरे पैटर्न को जानना चाहता है। इस पाठ में हम पैटर्न के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। आओ सीखें। आकारों के संपूर्ण पैटर्न को बनाना। संख्याओं और अक्षरों के संपूर्ण पैटर्न बनाना। जोड़ के साथ पैटर्न को समझना। कूट संदेश लिखना। पैटर्न बनाना। पैटर्न पूर्व निर्धारित क्रम में दोहराई जाने वाली वस्तुओं या संख्याओं की श्रृंखला होती है। दिए गए पैटर्न को देखिए। ये एक खास क्रम में दिख रहे हैं। पहले लालटेन, फिर तारा और उसके बाद बल्ब। दिया गया पैटर्न तारे के साथ समाप्त होता है। अतः अगली वस्तु अवश्य ही बल्ब होनी चाहिए। इसलिए क सही उत्तर होगा। ज्यामिति के तथ्य। इस जादुई त्रिभुज को देखिए। त्रिभुज प्रत्येक भुजा पर दी गई संख्याओं का योग दस है। आइए इसकी जाँच करें। पाँच जमा दो जमा तीन बराबर दस। पाँच जमा चार जमा एक बराबर दस। तीन जमा छह जमा एक बराबर दस। जादुई मीनार। मीनार की तरह सजाई गई इन संख्या पत्थरों को देखिए। इनमें एक पैटर्न है। आइए इसका अर्थ जानें। आइए सबसे नीचे तल के पत्थर से शुरू करें। दो जमा तीन बराबर पाँच। तीन जमा पाँच बराबर आठ। पाँच जमा सात बराबर बारह। पाँच, आठ और बारह ऊपर की पंक्ति बनाती हैं।
पाँच जमा आठ बराबर तेरह, आठ जमा बारह बराबर बीस। तेरह और बीस ऊपर की पंक्ति बनाती हैं। आइए अब तीसरी पंक्ति से पत्थर लें। तेरह जमा बीस बराबर तैंतीस। तैंतीस सबसे ऊपर की पंक्ति को बनाता है। अतः पैटर्न साफ़ है। दूसरी पंक्ति से शुरू होकर प्रत्येक पत्थर अपने नीचे के दो पत्थरों का योग है। जोड़ के साथ पैटर्न। तीन जमा छह जमा नौ बराबर अठारह। छह जमा नौ जमा बारह बराबर सत्ताईस। नौ जमा बारह जमा पंद्रह बराबर छत्तीस। इन जोड़ को देखिए, इनमें एक पैटर्न है। आइए इसे खोजते हैं। सत्ताईस ऋण अठारह बराबर नौ। छत्तीस ऋण सत्ताईस बराबर नौ। हमने देखा कि दो क्रमगत जोड़ का अंतर नौ है। छह गुणा तीन बराबर अठारह, नौ गुणा तीन बराबर सत्ताईस, बारह गुणा तीन बराबर छत्तीस। एक और मज़ेदार बात है, उपरोक्त प्रत्येक जोड़ बीच के पद का तीन गुना है। नौ गुणा तीन ऋण नौ बराबर अठारह, बारह गुणा तीन ऋण नौ बराबर सत्ताईस, पंद्रह गुणा तीन ऋण नौ बराबर छत्तीस। एक मज़ेदार बात और भी है। उपरोक्त प्रत्येक जोड़ आखिरी पद के तीन के गुने से नौ कम है। आइए जोड़ के एक अन्य पैटर्न को देखें। दो जमा चार जमा छह जमा आठ बराबर बीस। चार जमा छह जमा आठ जमा दस बराबर अट्ठाईस। छह जमा आठ जमा दस जमा बारह बराबर छत्तीस। इनमें अट्ठाईस ऋण बीस बराबर आठ। छत्तीस ऋण अट्ठाईस बराबर आठ। हमने देखा कि दो क्रमगत जोड़ों का अंतर आठ है। इनमें चार गुणा चार जमा चार बराबर बीस।
चार गुणा छह जमा चार बराबर अट्ठाईस। चार गुणा आठ जमा चार बराबर छत्तीस। उपरोक्त प्रत्येक जोड़ दूसरे पद के चार गुने से चार ज़्यादा है। इनमें चार गुणा छह ऋण चार बराबर बीस, चार गुणा आठ ऋण चार बराबर अट्ठाईस, चार गुणा दस ऋण चार बराबर छत्तीस। एक मज़ेदार बात और भी है। प्रत्येक जोड़ तीसरे पद के चार गुने से चार कम है। गुप्त संदेश। आपने रहस्य वाली कहानियों में गुप्त संदेश के बारे में अवश्य ही पढ़ा होगा। आपने युद्ध वाली फ़िल्मों में भी गुप्त संदेश का प्रयोग देखा होगा। आइए समझें कि गुप्त संदेश क्या होते हैं। गुप्त संदेश एक खास तरह के संदेश होते हैं, जिससे दुश्मन उनको समझ नहीं पाता। आइए एक गुप्त संदेश समझा जाए। संदेश यह है, दो तीन डी दो शून्य एफ़ आठ आर दो एक डब्ल्यू। सभी अंक अंग्रेज़ी वर्णमाला के उस स्थान पर आने वाले अक्षरों का प्रतिनिधित्व करते हैं। अंग्रेज़ी वर्णमाला का तेईसवां अक्षर डब्ल्यू, बीसवां अक्षर टी, आठवां अक्षर एच, इक्कीसवां अक्षर यू. गुप्त संदेश में प्रत्येक अक्षर अपने मूल स्थान से तीन स्थान आगे रखा गया है। डी असल में ए है, एफ़ है सी, आर है ओ, डब्ल्यू है टी। अतः खोला गया संदेश है वॉच आउट। हमने क्या चर्चा की? पैटर्न पूर्व निर्धारित क्रम में दोहराई जाने वाली वस्तुओं या संख्याओं की श्रृंखला होती है। पैटर्न आकारों, संख्याओं और वर्णमाला के अक्षरों के प्रयोग से बनाए जा सकते हैं। पैटर्न को जोड़ में समझा जा सकता है। कूट गुप्त संदेशों में एक पैटर्न होता है।